वाल्मीकि द्वारा लिखित रामायण। बालकांड। वाल्मीकि के आश्रम में एक दिन देवऋषि नारद मुनि आए। वाल्मीकि उस समय अपने शिष्यों के साथ वार्तालाप कर रहे थे, परंतु अपने आश्रम में आए सुविख्यात अतिथि को देखते ही वह तत्काल आदर प्रकट करने के लिए उठ खड़े हुए। नारद मुनि को प्रणाम करने और उन्हें आरामदायक स्थान पर बिठाने के बाद ऋषियों ने नारद जी के पैर धोए और उनका यथोचित आदर सत्कार किया। एक दूसरे से कुशल क्षेम पूछने के बाद वाल्मीकि बोले, सत्य को जानने वालों को सर्वश्रेष्ठ है नारद मुनि, कृपया करके मुझे बताएँ कि पृथ्वी में इस समय सभी महान पुरुषों में सर्वश्रेष्ठ कौन है? वह कौन है जो सर्वाधिक ज्ञानी और सबसे अधिक शक्तिशाली है? वह कौन है जो सर्वाधिक सुंदर और सुदर्शन है? वह कौन है जो उदार हृदय, सत्यनिष्ठ, कृतज्ञ और सर्वाधिक चतुर है? वह कौन है जिसका चरित्र निष्कलंक है और जो सदैव दूसरों जीवों पर कल्याण करने के कार्य में रत रहता है? वह कौन है जिसके मन में कभी भी क्रोध या द्वेष फटकता तक नहीं है और फिर भी जिससे समस्त देवी देवता तक डरते हैं? वह कौन है जिसके पास तीनों लोकों में रहने वाले प्रत्येक जीव को सुरक्षा प्रदान करने की शक्ति है? और वह कौन है जिन पर सौभाग्य की देवी लक्ष्मी पूर्णतः न्यौछावर रहती हैं? कौन है वह जो समस्त ऐश्वर्यों के पूर्ण आगार है? नारद मुनि बोले, हे ऋषिवर, राम नामक एक राजा हैं जिन्होंने इक्ष्वाकु वंश में महाराजा दशरथ के पुत्र के रूप में जन्म लिया है। वह समस्त सद्गुणों को मूर्त रूप है। वह समस्त समृद्धि का भंडार है और अपर परंपर शक्तियों के स्वामी हैं। उनकी बलशाली भुजाएँ उनके घुटनों तक पहुँचती हैं। उनकी ग्रीवा शंख के समान तीन रेखाओं से आभूषित है। उनका वक्षस्थल और उनके कंधे चौड़े हैं। उनका शीश अत्यंत भव्य है और उनके नेत्र विशाल हैं। उनका रंग हरित आधा युक्त सांवला और देदियापन देदीप्यमान है। उनका कद मध्यम लंबाई का है और उनके हाथ पैर सममित और सुगठित हैं। उनकी विद्वता अथाह है। वह अत्यंत संयमी है। उनकी वाणी गंभीर है और वह अत्यंत वाक्पटु है।
अस्त्र शस्त्रों के संचालन में राम पूर्णतः प्रवीण हैं। वह वेदों के पूर्ण ज्ञाता हैं। वह धार्मिक सिद्धांतों का आदर्श रूप से पालन करते हैं और वह वर्णाश्रम व्यवस्था से ध्वजवाहक हैं। एक ओर वह समस्त शत्रुओं के संहारक हैं तो वहीं दूसरी ओर वह पूर्णतः समर्पित आत्माओं में एकत्रित आश्रयदाता हैं। उनकी संकल्प शक्ति अटूट है और उनकी स्मृति त्रुटिहीन है। वह बुद्धिमान, दयालु और सागर के समान गंभीर हैं। युद्ध में उनका पराक्रम सर्वश्रेष्ठ नायक के समान होता है। सभी जीवधारी उन्हें प्रेम करते हैं और वह मित्रों व शत्रुओं दोनों के प्रति निष्पक्ष रहते हैं। राम का बल हिमालय के समान है। उनकी शक्ति और साहस भगवान विष्णु के समान है। सुंदरता में वह पूर्णमासी के चंद्रमा को भी मात करते हैं। उनकी सहनशीलता पृथ्वी के समान है और उनका क्रोध समस्त ब्रह्मांड को जलाकर राख कर देने वाली प्रचंड अग्नि के समान है। सत्य तो यह है कि राम ही संपूर्ण ब्रह्मांड के पालनहार हैं और भगवान विष्णु के अवतार होने के कारण वह सभी प्रकार से उनके समान हैं। इस प्रकार नारद मुनि ने संक्षेप में भगवान रामचंद्र जी का जीवन परिचय दिया और फिर वाल्मीकि को बताया कि यही पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान इस समय सबसे आदर्श रूप में अपनी प्रजा पर शासन कर रहे हैं। नारद जी बोले, भगवान राम के राज्य में कोई भी व्यक्ति बीमारी या मानसिक पीड़ा से ग्रस्त नहीं है। सभी लोग अत्यंत प्रसन्न और समृद्ध हैं और उन्हें चोरों का अभाव गया, भूख का कोई भय नहीं है। समस्त कस्बों और गांवों में खाद्यान्न, फल, सब्जियाँ और दूध उत्पाद प्रचुरता से उपलब्ध हैं। असल में भगवान राम के राज्य में लोग उतने ही धर्मनिष्ठ और प्रसन्न हैं जितने धर्मनिष्ठ प्रसन्न सतयुग के समय में लोग हुआ करते थे। वहाँ बाढ़, भूकंप या अकाल जैसी कोई प्राकृतिक आपदा नहीं आती। सभी स्त्रियाँ अत्यंत पवित्र हैं और उन्हें कभी भी विधवा होने का दंश नहीं भोगना पड़ता। भगवान रामचंद्र आध्यात्मिक लोक वैकुंठ में स्थित अपने भगवत धाम को वापस लौटने से पहले ग्यारह हजार वर्ष तक पृथ्वी पर शासन करेंगे। इसके बाद नारद जी आगे की अपनी यात्रा के लिए चल पड़े और उनके जाने के बाद वाल्मीकि अपने शिष्य भारद्वाज के साथ तमसा नदी के तट की ओर चल पड़े। वाल्मीकि नदी के तट पर बैठकर नारद जी कही हुई बातों के बारे में गहन चिंतन मनन करने लगे।
तभी वाल्मीकि की नज़र जंगल के अंदर रति क्रीड़ा में आनंदमग्न होकर अत्यंत सुरीली आवाज़ में गाते क्रोच पक्षी के एक जोड़े पर पड़ी। अचानक निषाद जाति का एक दुष्ट शिकारी अपने छुपने की आड़ से बाहर निकला और उसने बाण चला दिया। उसके बाण से बिंधा नरक्रोच दर्द से चित्कार करता हुआ ज़मीन पर गिर पड़ा। मृत्यु की पीड़ा से छटपटाते हुए और रक्त से लथपथ अपने संगनी को देखकर मादा क्रोच करुण स्वर में रोने लगी। पल भर में ही वह ऐन्द्रिक आनंद के शिखर से दुख के गर्त में पहुँच गई थी। यह देखकर वाल्मीकि का हृदय दुख से भर उठा और उन्हें वह शिकारी घोर पापी जान पड़ा। क्रोध से उबलते ऋषि ने शिकारी को शाप देते हुए कहा, ओ पक्षियों के हत्यारे, तुझे जन्म जन्मांतर तक कभी शांति न मिले। अपनी संगनी के साथ सुख भोगते एक भोले भाले अबोध जीव की ऐसी निर्दयता पूर्वक हत्या करने के लिए यही तेरा दंड है। परंतु मुँह से सांप निकलते ही वाल्मीकि ने खुद को लज्जित अनुभव किया, क्योंकि वह अपने क्रोध पर संयम नहीं रख सके। एक प्रबुद्ध आत्मा होने के कारण वह यह भलीभांति जानते थे कि सभी जीवधारी भौतिक जगत के तीन गुणों के वशीभूत होकर असहाय रूप से कार्य कर रहे हैं। इस प्रकार वाल्मीकि को इस बात पर खेद हुआ कि उन्होंने शिकारी का प्रतिकार करके उसे शाप दे दिया, परंतु साथ ही इस बात का भान होते हुए ही उन्होंने आश्चर्य हुआ कि उनके मुख से शाप के शब्द छंद की सही सही मात्राओं के रूप में बाहर निकले और ऐसा जान पड़ा कि वाल्मीकि के इस शाप से भगवान राम की जीवन कथा में चरित्र उस प्रबल भावनात्मक अभिव्यक्ति का संकेत था, जिस पर वह नारद जी के साथ हुई भेंट के बाद से ही उन्हें विचार कर रहे थे। वाल्मीकि ने भारद्वाज से कहा, मेरे दुख से चार पंक्तियों का एक श्लोक व्यक्त हुआ, जिसकी प्रत्येक पंक्ति में आठ मात्राएँ थीं। शोक से एक अत्यंत सुंदर श्लोक लिखना, जिससे यह पता चलता है कि बिना करुणा के कोई भी मौलिक काव्यात्मक अभिव्यक्ति संभव नहीं है। इसके बाद वाल्मीकि ने तमसा नदी में स्नान किया और फिर वह अपने आश्रम को लौट गए। फिर कुछ ही समय बाद जब वाल्मीकि शांत मन से बैठे हुए थे और शिकारी को दिए गए अपने शाप पर गहन विचार कर रहे थे, तभी उन्होंने देखा कि ब्रह्मांड के सर्वोच्च ग्रह पर स्थित अपने धाम से ब्रह्मा जी वहाँ आ रहे हैं। यह देखकर वाल्मीकि अत्यधिक चकित हुए और भगवान विष्णु की नाभि से प्रकट होने वाले इस ब्रह्मांड के द्वितीय सृष्टा का अभिनंदन करने के लिए वह तत्काल अपने आसन से प्रसन्नतापूर्वक उठ खड़े हो गए। ब्रह्मा जी जब वाल्मीकि के सामने आए तो वाल्मीकि ने अत्यंत विनम्रतापूर्वक शीश झुकाकर उन्हें प्रणाम किया। इसके बाद उन्होंने अपनी सर्वोत्कृष्ट क्षमता के अनुसार आदरपूर्वक ब्रह्मा जी की वंदना की। इस प्रकार आदर सत्कार प्राप्त करने के बाद प्रत्येक प्राणी के मन की बात को समझने वाले ब्रह्मा जी ने वाल्मीकि से कहा, हे पुण्यात्मा ऋषि, यह सोचकर शोक न करें कि आपने उस शिकारी को गलत ढंग से शाप दे दिया। मैं आपको एक अत्यंत गोपनीय बात बताता हूँ। आपने क्रोधपूर्वक जो शब्द कहे, वे आपके अपने शब्द नहीं थे, वे मेरे शब्द थे, जो मेरी इच्छा के कारण आपके मुख से निकल पड़े, ताकि मैं आपको एक महान कार्य करने के लिए प्रेरित कर सकूँ। अब समय आ गया है कि आप भगवान रामचंद्र जी की जीवन गाथा की रचना करें। इस जगत के सभी प्राणियों के पूर्ण कल्याण के उद्देश्य से इससे भगवान की समस्त आध्यात्मिक लीलाओं का वर्णन होगा। मेरे प्रिय वाल्मीकि, अपनी बेचैनी का त्याग करें। मेरे वरदान की शक्ति से आपको ऐसी दिव्य दृष्टि प्राप्त होगी जिससे आप अपने हृदय में वह सभी चीज़ें स्पष्ट रूप से देख पाएँगे जिनके बारे में आपको ज्ञान नहीं है। मेरे आशीर्वाद से आप रामायण की रचना करेंगे जो त्रुटिहीन होगी। वाल्मीकि ऋषि को इस प्रकार वरदान देने के बाद ब्रह्मा जी अपने दिव्य हंस रथ पर चढ़कर वहाँ से चल गए, चले गए और उन्हें दिव्य रथ पर चढ़कर जाते हुए देखने वाले सभी प्राणियों के हृदय आश्चर्य से भर गए। इसके बाद भगवान रामचंद्र जी की समस्त लीलाओं के दर्शन करने के लिए वाल्मीकि ध्यान लगाकर बैठ गए। वाल्मीकि मुनि जब गहन आध्यात्मिक समाधि में लीन हो गए तो उन्हें समुच्च भगवान रामचंद्र के धरती पर अवतरित होने से जुड़ी समस्त बातें स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगी। यह सुनकर अचरज हो सकता है कि परंतु जिस प्रकार आजकल हम दूर की घटनाओं का ताज़ा हाल टेलीविज़न पर देख सकते हैं, ठीक उसी प्रकार वाल्मीकि मुनि भगवान राम के संपूर्ण जीवन को देख पा रहे थे। वाल्मीकि ने चौबीस हज़ार श्लोकों में रामायण की रचना की। इस महाकाव्य की रचना पूरी करने के बाद इस बात का विचार करने लगे कि वह किसे यह रचना पढ़ाए ताकि यह उसकी स्मृति में बस जाए और फिर धीरे धीरे संपूर्ण विश्व में इस प्रकार प्रसार हो। उस समय छपाई की प्रेसों का आविष्कार नहीं हुआ था, या यूँ कहें कि उन दिनों लोगों की स्मृति इतनी तीक्ष्ण होती थी कि लिखना एक अनुपयोगी कार्य हुआ करता था।
वाल्मीकि अभी इस विचार ही कर रहे थे कि तभी लव और कुश वहाँ आए और उन्होंने विनम्रतापूर्वक उनके चरण स्पर्श किए, जो कि वे प्रतिदिन किया करते थे। ऋषियों के समान वेशभूषा वाले ये दोनों बालक राम और सीता के पुत्र थे, जिनका जन्म सीता के निर्वासन के समय हुआ था और अपने जन्म के समय ही से ही ये दोनों बालक वाल्मीकि ऋषि की देखरेख में रहे थे। वाल्मीकि ने जुड़वा बालकों को प्रशंसापूर्वक नेत्रों से देखा और तभी उन्हें यह एहसास हुआ कि ये दोनों बालक ही उनके इस महाकाव्य को प्राप्त करने के सबसे उचित और योग्य पात्र हैं। इसके बाद वाल्मीकि ने लव और कुश को अत्यंत सावधानी पूर्वक संपूर्ण रामायण पढ़ाया और जब उन्हें यह अच्छी तरह याद हो गया तो उन्होंने ब्राह्मणों की एक सभा में पहली बार इसका पाठ किया। भगवान राम की लीलाओं को सुनते हुए उन विद्वान ब्राह्मणों को अत्यधिक आध्यात्मिक आनंद का अनुभव हुआ। लव और कुश की अत्यधिक सराहना करने के बाद ब्राह्मणों ने दोनों जुड़वा भाइयों को प्रचुर उपहार प्रदान किए। उस दिन के बाद से लव और कुश ने रामायण का पाठ करते हुए पृथ्वी के समस्त स्थानों की यात्रा आरंभ कर दी। अपनी इन यात्राओं के दौरान लव और कुश कौशल प्रांत के स्थित अयोध्या नगरी पहुँचे। भगवान राम के संतों के समान वेशभूषा धारण किए हुए इन दोनों बालकों को गलियों में घूमते हुए देखा। क्योंकि ये दोनों बालक उन्हीं आध्यात्मिक लीलाओं का पाठ कर रहे थे और अयोध्या के लोग इन बालकों की जय जयकार कर रहे थे, इसलिए भगवान राम अत्यंत प्रसन्नतापूर्वक उन्हें अपने राजमहल ले आए। राम इन दोनों बालकों को आदरपूर्वक अपने राज दरबार में ले गए ताकि वे वहाँ पर सभी लोगों के सामने रामायण का पाठ कर सके। राम का ध्यान इस बात पर गया कि इन बालकों की शारीरिक विशेषताएँ पंडितों के समान नहीं बल्कि क्षत्रियों के समान थी, परंतु इसके अतिरिक्त इन्हें इस बात का जरा भी अनुमान नहीं था कि उनकी वास्तविक पहचान क्या है। लव और कुश ने जैसे ही मंत्रमुग्ध कर देने वाला रामायण का पाठ करना आरंभ किया, वैसे ही राम और उनके भाई उसे सुनने में इतने मग्न हो गए कि उन्हें अन्य किसी भी चीज का कोई भान ही नहीं रहा। कृष्ण भवन भावनामृत प्रभाव ऐसा ही होता है। यदि इस संसार में रहते हुए हम अपने विचारों को रामायण और ऐसे ही अन्य साहित्य में केंद्रित कर दें तो हम भौतिक बुराइयों से बचे रहते हैं और हमारी चेतना आध्यात्मिक जगत में निवास करती है।
अत्यंत प्राचीन काल से वैवस्वत मनु के ज्येष्ठ पुत्र इक्ष्वाकु के वंशजों ने पृथ्वी पर शासन किया। मनु ने कौशल प्रांत में सरयू नदी के तट पर स्थित अयोध्या नगरी में अपनी राजधानी बसाई। बाद में इक्ष्वाकु के वंशज महाराजा दशरथ के शासनकाल के दौरान अयोध्या चमत्कारिक रूप से फला फूला। अयोध्या नगरी में चौड़े और सीधे मार्ग बनाए गए थे, जिनकी साफ़ सफ़ाई हाथियों की सूंड से भरे इत्र मिले जल से की जाती थी। नगर को जाने वाले मेहराबदार प्रवेश द्वार संगमरमर से बनाए गए थे और दरवाजों को सोने और चांदी से बनाया गया था, जिन पर बहुमूल्य रत्न जड़े गए थे। अयोध्या नगरी की चार दीवारी अत्यंत मज़बूत बनाई गई थी और आक्रमणकारियों से नगरी को सुरक्षा प्रदान करने के लिए हज़ारों क्षत्रियों को नियुक्त किया गया था। पूरी नगरी में सात मंजिला राजमहल थे, जिनके चारों ओर सुंदर उद्यान और बगीचे थे, जिनमें कमल पुष्पों से भरे सरोवर थे। सभी जगहों पर संगीत वाद्ययंत्रों के साथ ही साथ तोतों और मोरों की ध्वनि भी सुनी जा सकती थी। मंद मंद हवा के झोंके अपने साथ अनगिनत झरनों से बहते जल के कणों को उड़ा ले जाते थे, जो आसपास से गुजरने वाले यात्रियों को गर्मियों की तपिश से ठंडक प्रदान करते थे। इस तरह यह मालूम होता था, मानो अयोध्या नगरी स्वर्ग के अधिपति इंद्र के निवास स्थल अमरावती को भी मात कर रही हो। अयोध्या की सड़कें हमेशा यात्रियों से भरी रहती थी। सम्राट को वार्षिक नजराना देने और साथ ही उनके प्रति सम्मान प्रकट करने के लिए संसार के सभी हिस्सों से राजा महाराजा और राजकुमार यहाँ आया करते थे। महाराज दशरथ एक महाराज महान राजश्री थे, जिन्हें महर्षि ने समतुल्य माना जाता था। वह सत्यनिष्ठ थे और उनकी समस्त प्रजा उनसे बहुत प्यार करती थी। महाराजा दशरथ एक अतिरथ थे, जिसका अर्थ है कि वह कई हज़ार शत्रु योद्धाओं का मुकाबला कर सकते थे। महाराज दशरथ और साथ ही उनकी प्रजा की धर्मनिष्ठा के कारण वहाँ वैदिक सभ्यता का आदर्श रूप से पालन किया जाता था। अयोध्या में सुख समृद्धि की भी सभी वस्तुओं की प्रचुरता थी, जबकि पापमय जीवन के कारण उपजने वाले भौतिक दुख वहाँ नहीं थे। राज्य की शांति और समृद्धि के लिए अयोध्या में चारों सामाजिक वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र सहयोग पूर्वक काम करते थे। न तो किसी के साथ किसी तरह की धोखाधड़ी होती थी और न ही कोई कंजूस था। घमंड और नास्तिकता के साथ ही कटु व्यवहार और कठोर वाणी वाला वहाँ कोई ठिकाना नहीं था। परंतु इतनी समृद्धि, ऐश्वर्य और प्रतिष्ठा के बावजूद महाराज दशरथ प्रसन्न नहीं थे, क्योंकि उनके वंश को आगे बढ़ाने के लिए उनका कोई पुत्र नहीं था। अंततः अत्यधिक सोच विचार करने के बाद उन्होंने अपनी कामना की पूर्ति के लिए एक अश्वमेध यज्ञ करने का निश्चय किया। यह विचार आते ही महाराज दशरथ ने अपने प्रधानमंत्री सुमंत्र को राजपुरोहित को बुलाने के लिए भेज दिया। वशिष्ठ और वामदेव की अगुवाई में जब ब्राह्मण वहाँ पहुँचे तो महाराज दशरथ उनसे बोले, हे द्विज श्रेष्ठों, बहुत लंबे समय से मेरे मन में एक पुत्र प्राप्त करने की कामना रही है, परंतु मेरी आशाएँ निष्फल रही हैं। मेरा कोई उत्तराधिकारी नहीं है, इसलिए मैं प्रसन्न देखने का और अधिक दिखावा नहीं कर सकता। प्रत्येक दिन बस इसी दुख में कट जाता है। इस विषय पर अत्यंत गंभीरता पूर्वक सोच विचार करने के बाद मैंने आप लोगों से अनुमति लेकर एक अश्वमेध यज्ञ करने का निश्चय किया है। आप सभी शास्त्रों के ज्ञाता हैं, इसलिए मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि आप मेरा उचित मार्गदर्शन करें। महाराज के इस प्रस्ताव पर सभी ब्राह्मणों ने एक स्वर से सहमति जतलाई। अतः उन्होंने अपने मंत्रियों को तत्काल तैयारियाँ आरंभ करने के आदेश दे दिए। इसके बाद सुमंत्र महाराज दशरथ को एक तरफ ले गए और महान ऋषियों की एक सुबह से जुड़ी एक कहानी उन्होंने सुनाने लगे, जो उन्होंने पहले कभी संत कुमार से सुनी थी। सुमंत्र बोले, प्रिय राजन, आप निश्चित ही इस कथा को सुनकर अत्यंत प्रसन्न होंगे, क्योंकि इसमें यह भविष्यवाणी है कि भविष्य में आप चार यशस्वी पुत्रों के पिता बनेंगे। राजा रोमपाद ने अतीत में कुछ अपराध किए थे, जिनके कारण उनके राज्य में एक बहुत बड़ा, एक बार बहुत भयानक अकाल पड़ा और वहाँ के सभी जीव इससे अत्यंत भयभीत हो उठे। जब स्थिति असहनीय हो गई तो महाराज रोमपाद ने अपने विद्वान ब्राह्मणों की समिति को बुलवाया और बोले, मैं जानता हूँ कि मेरे राज्य के लिए दुखदाई बना हुआ यह अकाल मेरी अपनी त्रुटियों का परिणाम है। हे द्विज श्रेष्ठों, आपके ज्ञान की कोई सीमा नहीं है, इसलिए कृपा करके कोई ऐसा उपाय बताएँ जिससे मैं अपने पिछले सभी पापों से मुक्त हो जाऊँ। इस पर ब्राह्मण ने कहा, हे राजन, विभांडक नामक एक महान ऋषि हैं जो कश्यप के पुत्र हैं और वन में रहते हैं। विभांडक के पुत्र का नाम ऋष्यशृंग है।
यदि आप उस बालक को अपने राज्य में लाएँ और अपनी पुत्री शांता का कन्यादान उन्हें करके उनसे विवाह करा दें तो अकाल तुरंत ही समाप्त हो जाएगा। असल में शांता महाराज दशरथ की पुत्री थी। अपने निसंतान मित्र महाराज रोमपाद के अनुसार अनुरोध पर महाराज दशरथ ने अपनी कन्या उन्हें दे दी ताकि महाराज रोमपाद उनका पालन पोषण कर सकें। अकाल को दूर करने का उपाय सुनकर रोमपाद अत्यंत प्रसन्न हुए, परंतु जब उन्होंने अपने पुरोहित से कहा कि वे ऋष्यशृंग को अपने साथ राज्य में लिवा लाएँ तो पुरोहित ने ऐसा करने से मना कर दिया। ब्राह्मणों ने महाराज को इस कारण समझाते हुए कहा, अगर हम विभांडक के पुत्र को उनके घर से ले जाने के लिए प्रलोभन देने का प्रयास करेंगे तो विभांडक हमें शाप दे देंगे। इसका कारण यह है कि ऋष्यशृंग को मनुष्यों से एकांत में रखकर पाला पोसा गया है और उसने अपने पिता के अतिरिक्त अन्य किसी भी मनुष्य को देखा तक नहीं है। उसे संसारिक प्रपंचों के मायाजाल से दूर रखने के लिए उसके पिता के पिता ने यह उपाय निकाला है। प्रिय राजन, हम सभी आपके कल्याण की कामना करते हैं, इसलिए हमें ऋष्यशृंग को आपके राज्य में लाने का एक उपाय निकाला है। इस बालक ने कभी भी स्त्री जाति को नहीं देखा है और वह उनके सानिध्य के आनंद से पूर्णतः वंचित है। आप सबसे सुंदर गणिकाओं को वहाँ भेजें और इस बालक को अपनी मधुर स्त्रीण अदाओं से प्रलोभित करने को कहें। हमें विश्वास है कि इस ढंग से आपका उद्देश्य आसानी से पूर्ण हो जाएगा। महाराज रोमपाद ने इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया और सबसे युवा व सुंदर वैश्याओं को जंगल में भेज दिया। राजा द्वारा आदेश मिलने और प्रचुर उपहार दिए जाने का वचन मिलने के बाद ये लड़कियाँ युवा ऋषि को किसी भी कीमत पर राज्य में लिवा लाने का संकल्प लेकर जंगल को रवाना हो गई। इन लड़कियों ने जंगल में विभांडक के आश्रम के निकट ही अपना डेरा जमाया और किसी उचित अवसर की प्रतीक्षा करने लगी। एक दिन ऋष्यशृंग जंगल में भटकते हुए इन वैश्याओं के डेरे पर आ पहुँचे। लड़कियाँ अत्यंत प्रसन्न होकर ऋष्यशृंग का अभिवादन करने आई। बालक की पहचान के बारे में पूछने पर युवा ऋषि ने कहा, मैं विभांडक का पुत्र हूँ और आप ही स्थित अपने पिता के आश्रम पर तप कर रहा हूँ। आप सभी अत्यंत सुंदर हैं। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे घर पर आएँ और मेरी आराधना व आतिथ्य सत्कार ग्रहण करें। लड़कियाँ ऋष्यशृंग के साथ उनके आश्रम गई। वहाँ ऋष्यशृंग ने उन्हें अर्घ का प्रसाद दिया, हाथ पांव धोने के लिए पानी दिया और नाना प्रकार के फल और कंदमूल खाने को दिए। परंतु लड़कियाँ यह सोचकर अत्यंत भयभीत थी कि उसके पिता किसी भी क्षण लौट सकते हैं, इसलिए वह अधिक देर तक वहाँ नहीं रुकी।
आश्रम में जाने से पहले लड़कियाँ बोली, प्रिय मित्र, अतिथियों का स्वागत करने का हमारा ढंग आपके ढंग से अत्यंत भिन्न है। अब कृपया आपके स्वागत के लिए बदले में हमारा आदर और सम्मान स्वीकार करें। यह कहकर लड़कियों ने ऋष्यशृंग का बहुत कसकर और अत्यंत स्नेहपूर्वक आलिंगन किया और उन्हें कुछ अत्यधिक स्वादिष्ट मिष्ठान खाने को दिए। ऋषि के भोले व सरल हृदय पुत्र ने कभी भी इतनी स्वादिष्ट वस्तु चखी नहीं थी, क्योंकि वह जंगल में मिलने वाले फल और कंदमूल को ही खाने का अभ्यस्त था। वास्तव में उसने सोचा कि ये मिष्ठान निश्चित ही कोई ऐसे अद्भुत फल हैं जिन्हें उसने आज से पहले देखा या चखा नहीं है। इसके अतिरिक्त आज से पहले उसने अपने पिता के अतिरिक्त अन्य किसी मनुष्य को नहीं देखा था। इसलिए उसने यह सोचा कि ये वैश्य अत्यंत सुंदर रूप वाले पुरुष हैं। लड़कियों के जाने के बाद ऋष्यशृंग के मन में बेचैनी होने लगी, क्योंकि कामुक इच्छाओं को जो बीज वो लंबे समय से अब तक मन के में दबा हुआ था, वह अब अंकुरित हो चुका था। ऋष्यशृंग चाहकर भी स्वयं को उन सुंदर लड़कियों के बारे में सोचने से नहीं रोक पा रहे थे, क्योंकि उनकी मधुर बातों और कामुक आलिंगनों के उनके मन को जकड़ लिया था। उस रात वह ठीक से सो भी नहीं पाए और अगली सुबह जब उनके पिता किसी कार्य से कहीं गए हुए थे तो वह सीधे वैश्याओं के डेरों को चल पड़े। ऋष्यशृंग को देखकर लड़कियाँ अत्यंत प्रसन्न हुई। वे बोली, प्रिय बालक, यह हमारा असली घर नहीं है। हमारे साथ हमारे अद्भुत तराने तैरने वाले आश्रम में आओ तो हम आपको एक ऐसी जगह ले जाएँगी जहाँ हम ज़्यादा अच्छी तरह से आपका मनोरंजन कर सकेंगी। हमारे पास ढेरों किस्म के फल और कंदमूल हैं और हम एक साथ मिलकर इनका अत्यधिक आनंद भोग करेंगे। कि उसी समय बीतने का पता ही नहीं चल पाएगा। पूरी तरह से आसक्त हो चुके ऋष्यशृंग बिना किसी हिचकिचक के उन वैश्याओं के साथ चल पड़े। इस तरह से वे वैश्याएँ ऋष्यशृंग को अंग प्रांत के स्थित महाराजा रोमपाद की राजधानी में ले आई। ऋष्यशृंग को जब गंगा नदी के रास्ते से ले जाया जा रहा था, तभी इंद्रदेव ने बारिश की फुहारें बरसा दी और समस्त जीवधारियों को इन फुहारों से अत्यंत आनंद हुआ, अनुभव हुआ। ऋष्यशृंग के आगमन का समाचार सुनकर महाराजा रोमपाद उनका अभिनंदन करने के लिए अपने राजमहल से बाहर आए। युवा ऋषि को झुककर प्रणाम करने के बाद राजा ने पूरे हृदय से उनकी वंदना की और फिर उन्हें राजमहल के अंदर अपनी पुत्री के कक्ष में ले गए। वहाँ महाराजा रोमपाद ने ऋष्यशृंग को अपनी पुत्री शांता अर्पित की।
ऋषि को अत्यंत संतुष्ट देखकर राजा ने अनुरोध किया, कृपया कर मुझे यह वरदान दे कि आपको छल कटव कपट पूर्वक प्रलोभित करके जिस प्रकार आपके घर से यहाँ मेरे राज्य में लाया गया है, उसके लिए आप या आपके पिता प्रतिकार नहीं करेंगे। ऋष्यशृंग ने राजा को आश्वासन दिया और फिर बहुत धूमधाम से विवाह संपन्न किया गया। विवाह के पश्चात नवदंपति राजा रोमपाद के महल में राजसी ठाट बाट के साथ प्रसन्नतापूर्वक रहने लगे। सुमंत्र से यह कथा सुनकर महाराज दशरथ अत्यंत प्रसन्न हुए। वह समय गंवाए बिना अपने नौकर चाकरों के साथ अंग प्रांत के लिए रवाना हो गए। राजा रोमपाद ने अत्यंत हर्ष के साथ अपने पुत्र मित्र का स्वागत किया और उसी समय ऋष्यशृंग को यह बताया कि महाराज दशरथ ही उनके असली ससुर हैं। लगभग एक सप्ताह तक राजा रोमपाद के आतिथ्य सत्कार का आनंद उठाने के बाद महाराजा दशरथ ने अपने मित्र से कहा, बहुत लंबे समय से मैं दुखी और चिंतित हूँ क्योंकि मेरे महान वंश को आगे बढ़ाने के लिए मेरा कोई पुत्र नहीं है। मेरा अनुरोध है कि आप मुझे ऋषि श्रृंग को अपने साथ अयोध्या ले जाने की अनुमति दें, ताकि वह मेरी ओर से अश्वमेध यज्ञ को संपन्न कर सके। रोमपाद खुशी खुशी मान गए और इस प्रकार महाराजा दशरथ अपने साथ ऋष्यशृंग और शांता को लेकर अपनी राजधानी लौटे। वसंत का समय आरंभ होते समय महाराज विनम्रतापूर्वक ऋषि के पास गए और उनसे यज्ञ संपन्न कराने के लिए मार्गदर्शन करने का अनुरोध किया। इस प्रकार तैयारियाँ आरंभ हो गई और सरयू नदी के उत्तरी तट पर यज्ञ के लिए एक स्थान का चुनाव किया गया। दशरथ ने पहला आमंत्रण राजा जनक को भेजा क्योंकि वह जानते थे कि राजा जनक ही उनके पुत्रों के भावी ससुर होंगे। अश्वमेध यज्ञ में एक अश्व को चुनौती के प्रतीक के रूप में स्वतंत्र छोड़ दिया जाता है, यानी वह अपनी इच्छा के अनुसार इधर उधर विचरण करता है और शाही रक्षक उसके साथ रहते हैं। यह अश्व धरती के जिस भी स्थान पर जाता है, वहाँ के समस्त राजा सम्राट के प्रति अपना सम्मान प्रकट करते हुए उपहार देते हैं, अन्यथा अश्व को कैद करके सम्राट की चुनौती स्वीकार करते हैं। यदि चुनौती देने वाला अश्व बिना बंदी बने राजमहल लौट आता है तो अश्वमेध यज्ञ सफलतापूर्वक संपन्न हो जाता है। इस प्रकार पूरे एक वर्ष तक इधर उधर विचरण करने के बाद जब अश्वमेध यज्ञ का अश्व अयोध्या वापस लौटा तो यज्ञ की आहुति का कार्य प्रारंभ किया गया। नगर के बाहर तंबुओं और मंडपों से सजे एक क्षेत्र में विशाल जन समुदाय जमा हुआ। इनमें पृथ्वी के कोने कोने से आए राजा महाराजा और उनकी रानियाँ, राजकुमार और राजकुमारियाँ शामिल थे, जो सम्राट के लिए बहुमूल्य उपहार लेकर आए थे। इस स्थान के बीच में आहुति की अग्नि प्रज्वलित की थी।
जिसके चारों ओर बैठे हुए ब्राह्मण वैदिक मंत्रों का पाठ कर रहे थे। महाराजा दशरथ की सबसे बड़ी रानी कौशल्या ने आहुति के खूंटे से बंधे हुए अश्वमेध यज्ञ के अश्व की परिक्रमा की। इसके बाद महारानी ने शास्त्रों में दिए गए निर्देशों के अनुसार एक तलवार के तीन प्रहार से अश्व का सिर काट दिया। ऋष्यशृंग ने मृत अश्व की चर्बी आहुति के लिए प्रज्वलित की गई की गई अग्नि को समर्पित की और महाराजा दशरथ को आहुति से उठने वाले धूम्र को सूंघकर श्वास भरने को कहा गया, क्योंकि ऐसा करने से यज्ञकर्ता सभी पापों से मुक्त हो जाता है। इसके बाद सहायक पुरोहित ने अश्व के अन्य पैरों की आहुति दी कि अग्नि को अर्पित किया गया। इस प्रकार तीन दिन तक विधि विधान से चलने के बाद अश्वमेध यज्ञ सफलतापूर्वक संपन्न हुआ। इस प्रकार की आहुतियाँ पहले के युगों में की जाती थी, क्योंकि तब यह निश्चित होता था कि जिस पशु की आहुति दी जा रही है, वह निश्चित ही स्वर्ग जाएगा। इस प्रकार की आहुतियों और बलियों की सफलता ऐसे ब्राह्मणों की शक्तियों पर निर्भर होती थी, जो अपनी अद्वितीय धर्मपरायणता के बल पर मंत्रों का आदर्श रूप से पाठ कर सकते थे और आहुतियाँ स्वीकार करने के लिए देवताओं को आमंत्रित कर सकते थे। आजकल ऐसे योग्य और समक्ष सक्षम ब्राह्मण नहीं होते हैं और इसलिए इस प्रकार की बलि देने की परंपरा प्रतिबंधित कर दी गई है। आहुति संपन्न हो जाने पर महाराजा दशरथ ने चार प्रमुख पुरोहित को संपूर्ण पृथ्वी दान कर दी। परंतु ब्राह्मणों ने यह उपहार लौटाते हुए कहा, हे राजन, हमारा जीवन वेदों का अध्ययन करने और तप करने के लिए समर्पित है और राजकाज के कार्य में हमारी कोई रुचि नहीं है। कृपया कर हमें ऐसे उपहार दें जो हमारे लिए उपयोगी हों, जैसे कि गाय या स्वर्ण। इसके बाद ऋष्यशृंग महाराज दशरथ के पास गए और बोले, हे राजन, निश्चित ही आपके चार यशस्वी पुत्र होंगे, परंतु मेरा प्रस्ताव है कि आप एक अन्य यज्ञ करें जिसे पुत्रेष्टि यज्ञ कहा जाता है और जिसे पुत्र रत्न के फल की प्राप्ति के लिए उद्देश्य से किया जाता है। महाराजा दशरथ तत्काल ही यह यज्ञ करने के लिए सहमत हो गए और अश्वमेध यज्ञ के संपन्न होने के शीघ्र के बाद ही पुत्रेष्टि यज्ञ आरंभ कर दिया गया। इसी बीच देवताओं के प्रतिनिधि भगवान ब्रह्मा के पास गए और बोले, हे परमपिता, आपसे वरदान प्राप्त करने रावण इतना अधिक शक्तिशाली हो गया है कि वह अपनी इच्छा अनुसार सभी पर अत्याचार कर रहा है। हम लोग भी दुष्ट रावण को वश में करने में असमर्थ हैं, इसलिए हम आपसे विनती करते हैं कि दुष्ट रावण का नाश करने का कोई मार्ग बताएँ। ब्रह्मा जी ने पल भर में इस विचार किया और फिर बोले, वरदान प्राप्त करते समय रावण ने मनुष्य के हाथों मृत्यु से बचने का अभयदान नहीं मांगा क्योंकि वह मनुष्यों को अत्यंत तुच्छ समझता है। ब्रह्मा जी अभी इस मामले पर गंभीरता पूर्वक विचार कर ही रहे थे कि तभी अचानक भगवान विष्णु अपने वाहन गरुड़ पर सवार होकर वहाँ पहुँच गए। अनेक सूर्यों के समान तेज वाले चतुर्भुजधारी चार भुजाओं वाले भगवान ने दे दिया मान केसरिया रंग के वस्त्र धारण किए हुए थे और उनके हाथों में शंख, चक्र, गदा और कमल का एक पुष्प था। देवताओं ने अत्यंत भक्ति और श्रद्धा के साथ भगवान विष्णु की आराधना की और फिर वे बोले, हे ब्राह्मण के स्वामी, हमारी रक्षा के लिए दया करके आप स्वयं को चार में विभक्त करें। इस प्रकार महाराज दशरथ के चार पुत्र बन जाए और फिर रावण का संहार करें। भगवान विष्णु बोले, अब आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं महाराज दशरथ के पुत्रों के रूप में अवतार लूँगा और आपके शत्रु राक्षस राज रावण का संहार करने के बाद ग्यारह वर्ष तक धरती पर शासन करूँगा। यह कहकर भगवान विष्णु रहस्यमयी ढंग से अंतर्ध्यान हो गए और यह देखकर देवगण चकित रह गए। इसी बीच महाराज दशरथ द्वारा किए जा रहे यज्ञ की अग्नि से अत्यंत काले रंग का एक असाधारण व्यक्तित्व प्रकट हुआ, जिसके शरीर के सभी अंगों पर शुभ चिन्ह अंकित थे। वह यह व्यक्ति असीमित शक्तियों वाला जान पड़ता था और आध्यात्मिक आभूषणों से सुसज्जित था और उसने अपने हाथों में सोने का एक बड़ा बर्तन पकड़ रखा था, जिसमें खीर थी। इस दिव्य पुरुष ने महाराज दशरथ को संबोधित करके कहा, मैं भगवान विष्णु का दूत हूँ। प्रार्थना की मुद्रा में दोनों हाथ जोड़कर महाराज दशरथ बोले, हे विष्णु दूत, कृपया कर आदेश दे, मैं क्या सेवा कर सकता हूँ? भगवान विष्णु के सेवक ने कहा, आपके दोनों यज्ञों की सफलता के उपहार स्वरूप खीर का यह पात्र आपके लिए है। इसके तीन हिस्से अपनी तीनों पत्नियों को दे दे। उनसे आपको चार पुत्र प्राप्त रत्न प्राप्त होंगे, जो अत्यंत काल तक आपके यश को बढ़ाते रहेंगे। महाराज दशरथ ने कृतज्ञता प्रकट करते हुए प्रसाद का पात्र स्वीकार किया और फिर श्रद्धापूर्वक विष्णुदूत की परिक्रमा की और भगवान विष्णु का दूत अचानक अंतर्ध्यान हो गया। राजा बिना समय गंवाए तत्काल अपनी पत्नियों के पास गए और उन्हें प्रसाद खिलाया, क्योंकि वह पुत्र प्राप्त करने के लिए अत्यंत उतावले थे। महाराज दशरथ ने सबसे पहले खीर का आधा हिस्सा अपनी सबसे बड़ी पत्नी कौशल्या को दिया। इसके बाद उन्होंने एक चौथाई खीर सुमित्रा को और आठवां हिस्सा सबसे छोटी पत्नी कैकेयी को दिया। कुछ सोच विचार करने के बाद राजा ने बचा हुआ आठवां हिस्सा सुमित्रा को दे दिया। इस प्रकार सभी रानियाँ अत्यंत प्रसन्न हुई, क्योंकि अब उन्हें यह विश्वास हो गया था कि शीघ्र ही वे माताएँ बन जाएँगी। उन्होंने अत्यंत उत्साहपूर्वक अपने अपने हिस्से का प्रसाद ग्रहण किया और फिर नियत समय बाद प्रत्येक रानी को अपने गर्भ में दिव्य संतान की उपस्थिति का अनुभव हुआ। महाराज दशरथ को जब यह पता चला कि उनकी पत्नी गर्भवती हैं तो वह भी अत्यधिक प्रसन्न हो उठे। इसी बीच भगवान ब्रह्मा ने देवगणों को इस प्रकार से आदेश दिया, शीघ्र ही भगवान विष्णु मानव समाज में अवतरित होंगे, इसलिए उनकी सहायता करने के लिए आप सभी को अपने अपने आंशिक अवतार लेने चाहिए। मैं चाहता हूँ कि आप सब अप्सराओं, बंदरियों, यक्षों, नागों, विचार विधाधारों और किन्नरों के साथ संयोग करके दिव्य बंदरों की एक नस्ल निर्मित करें। ये संतानें अपनी इच्छानुसार कोई भी रूप धारण करने में सक्षम होनी चाहिए और उनके पास कुछ अन्य मायावी शक्ति भी होनी चाहिए। इसके अतिरिक्त वे अत्यंत बुद्धिमान होने चाहिए और उन्हें अस्त्र शस्त्रों के संचालन का श्रेष्ठ ज्ञान भी होना चाहिए। उनके पास आपके समान शक्ति होनी चाहिए और साथ ही उनके देवीय शरीर होने चाहिए। यह आदेश प्राप्त करने के बाद इंद्र ने वाली के रूप में सूर्य के सुग्रीव, बृहस्पति ने तारा, कुबेर ने गंधमादन, विश्वकर्मा ने नल और अग्नि के नील के रूप में संतानें उत्पन्न की। अश्वनी कुमारों ने मैंदा और द्विविदा, वरुण ने सुषेण और वायु ने हनुमान का अवतार धारण किया। इन प्रमुख वानरों के अतिरिक्त भगवान विष्णु के उद्देश्य में सहायता करने के लिए अनेक हजारों देवताओं ने संतानों को जन्म दिया। वे सभी पर्वतों के समान विशालकाय थे और साथ ही रावण के साथ युद्ध करने का बहुत उत्सुक थे। जिन देवगणों ने वानरों के रूप में इन संतानों को उत्पन्न किया, उन्हीं के समान इन वानरों का जन्म गर्भधारण के तुरंत बाद ही हो गया और वे इतने अधिक शक्तिशाली थे कि वे अपनी असाधारण ऊर्जा के बल पर समुद्र तक को आंदोलित कर सकते थे। देवगणों ने असल में तीन प्रकार के जीवों की सृष्टि की। पहले ब्रह्मा जी के मुँह से जिस समय ब्रह्मा जी जम्हाई ले रहे थे, भालुओं के राजा जाम्बवान निकले। ये भालू पहले प्रकार के जीव थे और अन्य दो प्रकार के जीव बंदरों के रूप में प्रकट हुए, जिनमें से एक प्रकार के बंदरों की गायों की तरह लंबी पूंछें थीं। धरती पर इन भालू और बंदरों की संख्या एक करोड़ से अधिक थी।
और जिस समय ये प्राणी जंगलों में नाना प्रकार के फल और कंदमूल खाने के लिए भटकते, उस समय अपनी भागदौड़ से वे पृथ्वी को रौंद डालते। इसी बीच पुत्रेष्टि यज्ञ के समय आहुतियाँ स्वीकार करने के लिए आए हुए साक्षात देवगण सहायता करने वाले पुरोहित ऋष्यशृंग व शांता और साथ ही सभी आमंत्रित अतिथिगण यज्ञ के पूर्ण हो जाने के बाद अपने अपने घर को लौट गए। फिर बारह माह की गर्भावस्था के बाद चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को कौशल्या ने एक पुत्र को जन्म दिया। नवजात शिशु की आँखें और होंठ लाल थे और उसके शरीर पर सभी शुभ चिन्ह अंकित थे। कौशल्या का यह पुत्र भगवान विष्णु की आदि शक्ति व क्षमता का प्रतिनिधित्व करता था। शीघ्र ही भगवान विष्णु का की चौथाई शक्ति व क्षमता का प्रतिनिधित्व करने वाला एक शिशु महाराज दशरथ के सबसे छोटी पत्नी केकई के पुत्र के रूप में पैदा हुआ। केकई के पुत्र के जन्म लेने के दो दिन बाद सुमित्रा ने जुड़वा संतानों को जन्म दिया, जिसमें से प्रत्येक बालक भगवान विष्णु की शक्ति व क्षमता के आठवें हिस्से का प्रतिनिधित्व करता था। ये चारों नवजात शिशु एक दूसरे से अत्यधिक मिलते जुलते दिखते थे। वे अत्यंत ओजपूर्ण थे और उन्हें निहारना अत्यंत सुखकर था। दशरथ के इन चारों पुत्रों के जन्म के समय देवगणों ने स्वर्ग से पुष्पों की वर्षा की और साथ ही आकाशलोक से दिव्य संगीत की ध्वनि भी सुनाई दी। अयोध्या में एक विशाल उत्सव आयोजित आयोजित हुआ, क्योंकि इस शुभ अवसर पर आनंद मनाने के लिए सभी नागरिक सड़कों पर उमड़ पड़े थे और उनके साथ वहाँ संगीतज्ञ, नर्तक और अभिनय करने वाले लोग भी थे जो सबका मनोरंजन कर रहे थे। कौशल्या के पुत्र जन्म के तेरहवें दिन बाद पारिवारिक पुरोहित वशिष्ठ मुनि ने नामकरण समारोह संपन्न किया। इन अत्यंत सौभाग्यशाली मुनि ने कौशल्या के पुत्र का नाम राम, केकई के पुत्र का नाम भरत और सुमित्रा के जुड़वा पुत्रों के नाम लक्ष्मण और शत्रुघ्न रखे।